सुन्दर्वन जंगल कराज अथा रगु नाम का एक दयालू शेर। रगु बहुत ही अच्छे सवभाव का था। रगु के जंगल में बहुत सारी जानवर थे। वो अपने जंगल के जानवरों का बहुत खयाल रखता था। लेकिन अब रगु बहुत बूड़ा हो चला इसी लिए वो बस हर समय अपने गुफा पर ही रहता था। इसी जंगल में एक बागिन अपने बच्चे सफीद बाग के साथ रहती थी। बागिन का बेटा बहुत छोटा था। लेकिन होश्यार बहुत था। बागिन अपने बेटे को बहुत प्यार करती थी। बागिन के बेटे का नाम भोलू बाग था। एक बार एक भालू जंगल में टहल रहा था। तभी उसके पेर में एक कांटा चुप जाता है। वो दर्द के मारे परिशान हो रहा था। के पास जाता है तुम परशान ना हो भोलू दोस्त मैं तुम्हारे पेर से काटा निकाल दूंगा मैं करूंगा तुम्हारी मदद फिर भोलू उसके पेर से काटा निकाल देता है भालू से बहुत धनिवाद करता है और वो दोनों वहां से अपने अपने रास पे चल देते हैं इस तरह बागिन का बेटा सब की मदद करता, बहुत दिन ऐसे ही बीट गए, एक बार जंगल में एक खुंकार खुनी चीता गुसाता है, वो बड़ा जालिम था, इस जंगल में आकर चीता बड़ा खुश होता है, और खुश होते हुए कहता है, अरे वाह, यह जंगल तो वो सारा बोजन मिलने वाला है, इस तरह खुश होकर वो जानवरों का शिकार करना शुरू करतेता है, चीता को ऐसा करते देख, जानवर अपनी जान पचा बचा कर भागने लगते हैं, लेकिन चीता बहुत से जानवरों को मार डालता है, तभी वहाँ जंगल का राजा, जंगल के जानवरों को नुकसान पहुचाया, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, ओए बुढ़े शेर, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड सकता, अब तो तू भी मेरा शिकार बनेगा, इस तरह वो चीता रगु शेर पर वार करता है, दोनों में लड़ाई होने लगती है, और चीता रगु को बिलकुल घायल कर देता है, और कहता है, मैं तुझे इतनी जल्दी नहीं मारूंगा, तुझे तडपा तडपा कर मारूंगा, और मैं इस जंगल पर अपना हुकुम चलाऊंगा, इस तरह वो खूनी जालिम चीता रगु शेर को जखमी कर एक मिंजरे में कैद कर देता है, और खुद जंगल पर रास करने लगता है, जंगल की बाकी जानवर बहुत ज्याद अडरे हुए थे, तब एक गाय आती है, और कहती है, अरे भाईयों, अब क्या होगा, उस चीता ने तो हमारे जंगल में तबाही मचा दी, ऐसा करते ही, हम तो यहां से किस दूसरे जंगल चले जाते ही, नहीं भाई नहीं, हमारे राजा हमारे लिए अपनी जान पर खेल जाते हैं, उन्होंने हमें हर मुसीबत से बचाया, हम उन्हें ऐसे छोड़ कर नहीं जा सकते, हमें उस चीता से बचने का कोई उपाई सोचना होगा, हाँ साथियों, मेरे पा लागिन ऐसा मत कहो, भोलू को बताने दो, शायद भोलू कुछ सही बता सके, हम ऐसा करेंगे, एक कुए में खूब सारा मास डाल देंगे, और हम मैंसे एक कोई भी उस चीता के सामने आएगा, और उसे कुछ भी करके उस कुए तकलाना होगा, उसके बाद मैं आपको बताऊ कई कि क्या करना है? को मरा हुआ पाता है यह देख भोलू जोरों से रोने लगता है बाकी जानवर भी वहाँ पर आ जाते हैं और अब सब बहुत दुखी थे तब एक गाय कहती है रो मत बेटा भोलू उस चीता को अब तो हम नहीं छोड़ेंगे उसने हमारे साथियों को मार डाला चलो भोलू एक कुए में खूब सारा मास डाल देते ही और छिप जाते हैं और लॉमडी जाकर चीता के नजदीक जाकर खड़ी हो जाती है जब चीता उसे देखता है तो उसका शिकार करने उसके पीछे भागता है लॉमडी तेजी से आगे बढ़ती है और भागती भागती कुए तक प से बोलता है ये लोमडी कहा मर गई अभी तो मेरे सामने से भागी जा रही थी आज के भोजन का क्या होगा मुझे तो बहुत तेज भूक लगी है वो लोमडी को इधर उधर डूनता है तो उसे कुए से मास की खुश्बू आती है तो वो उसके पास जाकर देखता है तो उसे महां बहुत सारा मास पड़ा मिलता है उसे देख चीता खुश हो जाता है और कहता है अरे वाह इतना सारा मास शायद किसी ने अपना भोजन चिपा रखा है मेरा काम तो बन गया वह लोमडी हाथ नहीं लगी तो क्या हुआ मास तो खाने को मिल ही गया ना इतना कहते ही चीता उस मास को खाने कूवे में कूद पड़ता है और मास खाने में लग जाता है उधर वो सारी जानवर बाहर निकल कर आते हैं और चीता पर बड़े बड़े पत्थरों की बारिश कर देते हैं पत्थरों की दबाव से चीता महीं दम तोड़ कर मढ़ जाता ह और सारे जानवर उस चीता से मुक्ति पा कर बहुत खुश होते ही और गाए भोलू बाग को मा जेसा प्यार देती है और उसे हमेशा अपने साथ रखती है और अपने राजा रगु शेर को भी वह सब रियाह करा लेते ही और सब फिर से हसी खुशी अपना जीवन वैतीत करने लगते है इस तरह बागिन के एक छोटे से बच्चे की अकल से जंगल के बहुत सारे जानवरों की जान बच गई तो आपको आज के हमारी कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो अप्रिशेट करने के लिए कॉमेंट जरूर किया करें वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किया करें थैंकि सो मच गाइस फर वाचिंग ये कहानी है एक ऐसे शेयर की जिसकी अद्भुत चतुराई, बिचली सी फुर्ती और बेमिसाल ताकत के सामने दरजन भर हातियों का जुन भी गुटने टेक देता था जानविरों का कहना था कि सुन्दरवन जंगल का वो शेयर पूरी दुनिया का सबसे ताकतवर शेयर था उस शेयर का नाम है शेयरा, शेयरा की मुटी भर सिपाही भी एक चटान की मानेंद थे लेकिन शेयरा और उसकी सिपाही जिसका सामना नहीं कर पा रहे थे वो था बंटी बाग का जंगल बंटी के सिपाही इतने तादात में थे कि जहां तक भी नजर जाती थी सपाही ही सिपाही नजर आते थे बंटी बाग ने शेरा की जंगल के सभी जान्वरों को अपनी कैद में रख रखा था वो उन पर बहुत जुल्म क्या गरता था बंटी बाग का एक सेवक कालिय शेर था जो कि बंटी का बहुत करीबी दोस्त था एक बार बंटी बाग कालिय को अपना पैगाम देकर शेरा के पास भेजता है सुनो शेरा शेर, मैं यहाँ बंटी महराज का पैगाम लेकर आया हूँ बंटी महराज का कहना है कि अगर तुम अपनी पढ़जा की आजादी चाहते हो तो खुद को हमारे हवाले कर दो बदले में हम तुम्हारी पढ़जा को रहने को जंगल भी देंगे और उन्हें कभी कोई नुकसान नहीं पहुचाएंगे मैं इस बारे में सोच कर बताऊंगा कालिया अब तुम जा सकते हो तब शेरा अपनी पत्नी भानवी और अपने सबी सिपाहियों को बंटी के पैगाम के बारे में बताता है ये सुनकर शेरा का दोस्त वीरू बोलता है लेकिन महराज ये कोई जाल भी तो हो सकता है हाँ वीरू हो भी सकता है लेकिन अगर बंटी अपनी बात पर खरा उत्रा तो सभी जानवर आजाद होकर खुशी से रह पाएंगे तब शेरा खुद को बंटी के हवाले करने बंटी के जंगल जाता है शेरा की सिपाही भी शेरा के साथ आ जाते हैं आओ शेरा आओ मुझे तो मालूम था कि तुम्हारे ये सिपाही भी तुम्हारे साथ जरूर आएंगे अब मैं तुम्हारे सारे सिपाहीों को हमेशा के लिए जंगल में केद कर लूँगा और इन सब को तडपा तडपा कर बारूँगा तभी कालिया शेर आकर दर्वाजा बंद कर देता है बंटी, तुमने मेरी पढ़जा को आजाद करने के लिए बोला था मैं खुद को तुम्हारे हवाले करता हूँ तुम मेरी पढ़जा को और मेरे सिपाईयों को यहां से आजाद कर दो आये हुए चिकार को भला कौन जाने देता है शेरा जाओ तुम्हारे पास दो दिन है जीलो अपनी जिन्दगी उसके बाद में इस दुनिया से तुम्हारा नामों निशान मिटा दूँगा शेरा अपनी परजा अपने सिपाहियो और अपने बीवी बच्चों के बारे में सोच सोच कर बड़ा परिशान था तब शेरा अपने दोस्त वीरू और अपनी पत्नी भानवी को अपने पास बुलाता है और उनसे कहता है देखो वीरू और भानवी बंटी बाग ने हमारे साथ धोका किया है वो अब अपनी बास से मुकर गया अब तुम जानते हो कि मैं अकेला ही इस बंटी और इसके कई सिपाहियों को जान से मार सकता हूँ लेकिन अगर मैंने ऐसा किया तो बंटी के सिपाही हमारे जंगल के जानुरों को मार डालेंगे हम अभी इनका मुकाबला नहीं कर सकते आज रात में यहां एक खूफिया सुरंग से बाहर निकल जाऊंगा और अपने दोस्त रामू चीता से जाकर मदद माँगूँगा फिर मैं रामू के साथ मिलकर एक बड़ी तादाद में बंटी के जंगल पर हमला करूँगा उसके बाद मैं तुम सबको आजाद करा लूँगा भानवी तुम अपना और बगीरा का खया लखना तब शेरा उस सुरंग को ढूनने लगता है कुछ देर बाद शेरा को वो सुरंग देख जाती है जैसे ही शेरा उसकी और बढ़ता है तभी बंटी का एक सिपाही उसे देख लेता है और जोर जोर से बोलता है जल्दी से बाहर आओ शेरा भाग रहा है तब बहुत से सिपाही और बंटी बाग वहां पहुंच जाते हैं कुछ देर बाद शेरा के सिपाही और भानवी भी वहां पहुंचते हैं क्यों रे शेरा जो तेरे सिपाही तेरे से इतना प्रेम करते थे आज तु उन्हें ही छोड़ कर भाग रहा था देख लो सभी सिपाईयो आज तुम्हारा महराज शेरा अपनी जान को बचा कर भाग रहा था और अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो मैं अभी भानवी से भी कहलवा देता हूँ तब बंटी भानवी के पास आकर आराम से कान में बोलता है भानवी अगर तुमने आज इस बात को स्विकार ना किया तो मैं तुम्हारे सारे सिपाईयो और सभी जानोरों को जान से मार डालूँगा और सबसे पहले मैं तुम्हारे इस बेटे से शुरुआत करूँगा इसलिए जो मैं बोल रहा हूँ वही करो भानवी पहले शेरा की तरफ देखती हैं और फिर सभी सिपाहियो की और हाँ सिपाहियो शेरा हम सब को छोड़कर यहां से भाग रहा था बंटी बाग सही बोल रहा है ये सुनकर सभी सिपाही दंग रह जाते हैं और वो शेरा पर बहुत गुसा भी होते हैं देख लियाना सिपाहियों तुमने, क्या अब इस पर भरोसा करोगे, माल डालो इसको। बंटी बाग सभी सिपाहियों को बहला कर शेरा को मरवा डालता है। बेचारी भानवी सभी सिपाहियों से बड़ा प्रेम करती थी। इसलिए वो सबकी जान बचाने के लिए अपने पती शेरा को मरवा देती हैं। यह देख बंटी बाग बहुत खुश था। उसको मरवा कर बंटी शेरा को उसी सूरंग से बाहर फेंक देता है। अब कुछ साल भी चलते हैं। भानवी का बेटा बगीरा भी अब जवान हो चला था। शेरा की सब भी सिपाही बगीरा को भी भगोडा बुलाते थे। यह देखो यह भी शेरा का बेटा भगोडा है जैसा बाप भागना चाहता था। यह भी हमें चोड़कर जरूर ऐसे ही भागेगा। यह सुनकर बगीरा अपने पिता पर बहुत गुसा होता था। वो भी अब यही मानने लगा था कि उसके पिता गलत थे। एक बाद बगीरा के पास शेरा का दोस्त वीरू आता है और कहता है। सुनो बेटा बगीरा तुम्हारे अंदर शेरा का खून है जो तुम्हारे पिता नहीं कर पाए थे वो अब तुम्हें करना होगा। मतलब मेरे पिता तो जंगल छोड़कर नहीं भाग सके तो अब मैं जंगल छोड़कर भागू। नहीं बेटा तुम्हारे पिता अपनी जान बचाने के लिए नहीं हम सब को यहां से बचाने के लिए भागे थे लेकिन वो यहां से निकल नहीं सके लेकिन वो यहां से भाग कर जाते कहां बेटा शायद आज भी शेरा का दोस्त रामू चीता तुम्हारे पिता का इंतजार कर रहा होगा लेकिन उसे ये नहीं पता कि शेरा मर चुका है आज रात में तुम्हें उस सुरंग से बाहर निकालूंगा और तुम रामुचीता से जाकर मदद मांगना तब रात होने पर वीरू बगीरा को सुरंग से बाहर निकाल देता है तब बगीरा वीरू के बताए हुई रास्ते पर लगातार दो दिन तक चलता है आखिरकार बगीरा रामू चीता तक पहुँची जाता है और रामू चीता को पूरी बात बताता है शेरा की मोत की खबर सुनकर चीता बड़ा उदास हो जाता है तब चीता बगीरा से कहता है सुनो बेटा बगीरा शेरा भले ही ना रहा हो लेकिन हम तो जिन्दा हैं ना मैं अपने सिपाहियों के साथ मिलकर सभी जानोरों को बंटी की घुलामी से जरूर आजात कराऊंगा तब रामू चीता एक बड़ी सेना साथ लेकर बंटी बाग के जंगल के ओर निकल पड़ता है सुनो रामू चीता हमें उन बागों को कम संख्या में करना होगा उसके बाद हम बंटी के जंगल पर हमला करेंगे कुछ बाग हर रोज अपने जंगल से बाहर टेहलने के लिए निकलते हैं हमें रोज उन्हें जंगल से बाहर मारना होगा तब बगीरा और रामू छिप कर बंटी के जंगल की बाहर से निगरानी करते हैं शाम के समय कुछ बागों का जुंड बाहर निकलता है रामू की कुछ सिपाही जाकर उनको मार डालते हैं ऐसे ही कई दिनों में रामू और बगीरा बहुत से बागों को जान से मार डालते हैं बेटा बगीरा अब वक्त आ गया है जंगल पर हमला करने का आज ही हम जंगल पर हमला करेंगे तब सभी चीता बड़ी ताकत और फुर्ती के साथ जाकर जंगल का दरवाजा तोड़ देते ही और जो भी बाग सामने आता वो उसे जान से मार डालते खुछी देर में रामू के सिपाही बंटी के सिपाहियों को मार डालते हैं ये देख बंटी की टांगी थर थर कांपने लगती है कुछ देर बाद दर्वाजी से जो आता है उसी देख कर जानवर सभी दंग रह जाते ही भानवी भी खुशी से फूली नहीं समाती वो देखते हैं कि शेरा जंदा है और उसी ताकत के साथ फिर सी जंगल वापस लोटाया है दरसल जब शेरा को मरा हुआ समझ कर सूरंग से बाहर फेक दिया था तो भालू शेरा को घायल पड़ा देख शेरा की पास आता है और उनको उठा कर एक बगी में डाल कर अपने साथ घर ले आता है और शेरा की मरहम पट्टी करता है दो तीन दिन बाद शेरा को होश आता है लेकिन शेरा इतना घायल था कि उसे ठीक होने में सालो लग गए बगीरा अपने पिता को देख कर बहुत खुश होता है अरे अरे तुम जिन्दा कैसे तुम्हें तो मैंने मरवा डाला था ना मेरी छोड़ो बट्टी अब अपनी सोचो कि मैं अब तुम्हारा क्या हाल करूँगा तब शेरा बटी पर एक के बाद एकवार करता है और उसे खूंद से लत्पत करके जान से मार डालता है उत्सके बगीरा सभी जानवरों को आजाद करा के अपने पिता और अपनी मा के साथ जंगल में हसी खुशी दैने लगता है तो आपको आज की हमारी कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और हमें एप्रिशेट करते रहें फीचर भी अच्छी यूनिक और लेटेस्ट कॉंटेंट लाने के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक शर और सब्सक्राइब करना ना भूले